Indian cricket team world cup 2023 में सारे मैच एक तरफा जीत रही है, चाहे वो इनफॉर्म साउथ अफ्रीका हो या पाकिस्तान या फिर कोई और टीम। इंडियन टीम ने हर किसी को जमकर धोया है। आठ मुकाबलों में आठ जीत। टीम टॉप पर रहते हुए सेमीफाइनल में पहुंच चुकी है, जहां इंडियन टीम के बेहतरीन क्रिकेट की हर कोई तारीफ कर रहा है, सिर्फ पूर्व Pakistani Cricketer Hasan Raza को छोड़कर। वो एक के बाद एक बेतुके बयान दिए जा रहे हैं बिना सिर पैर के। इनकी बात इतनी इलॉजिकल होती है कि पाकिस्तान के एक्सपर्ट्स रजा को सुना दे रहे हैं। पहले गेंद बदलने की बात करने वाले रजा ने भारत की साउथ अफ्रीका पर जीत के बाद डीआरएस को लेकर सवाल उठाए हैं। उन्होंने एक टीवी शो में कहा, मैंने भी हर लेवल का क्रिकेट खेला हुआ है और मुझे पता है कि क्रिकेट में चीज़ें कैसे होती हैं। जडेजा ने साउथ अफ्रीका के पांच प्लेयर्स आउट किए। वेन डर डूसेन के खिलाफ जब डीआरएस लिया गया, कोई लेफ्ट आर्म स्पिनर का बॉल लेग स्टंप पर गिरकर मिडिल स्टंप पर कैसे जा सकता है? वो गेंद बाहर जानी चाहिए थी। मेरा मानना है इन सब चीज़ों को चेक किया जाना चाहिए। डीआरएस के साथ छेड़छाड़ की जा रही है। रजा ने आगे कहा, इंडिया को हमेशा होम एडवांटेज दिया जाता है। साल 2011 World Cup में सईद अजमल की गेंद महान Sachin तेंदुलकर की पैड पर लगी थी। गेंद साफ मिडिल स्टंप पर लगती दिख रही थी, लेकिन जब सचिन ने रिव्यू किया तो बॉल लेग स्टंप से बाहर निकल गई, लगभग दो फुट के फासले से। और ये पहली बार नहीं है जब रजा ने इंडियन टीम की जीत के बाद सवाल उठाए हों। दो नवंबर को श्रीलंका के खिलाफ भारत की जीत के बाद पाकिस्तानी न्यूज चैनल पर एक लाइव शो में हसन ने कहा कि आईसीसी की ओर से भारतीय बॉलर्स को दी जाने वाली गेंद की जांच होनी चाहिए। शो के एंकर ने कहा, इंडिया को अजीबो गरीब किस्म की स्विंग और सीम मिल रही है। Hasan Raza से पूछा गया, इंडिया को जिस तरह का स्विंग और सीम मिल रहा है, ऐसा लग रहा है कि बॉल सीधे विकेट पर जा रही है, कहीं ऐसा तो नहीं कि गेंद के साथ कुछ गड़बड़ी की जा रही है। रजा का जवाब सुनिए, हाँ बिल्कुल, डीआरएस के फैसले भी बहुत ज़्यादा इंडिया के फेवर में जा रहे हैं, ऐसा लग रहा है शायद दूसरी पारी में गेंद बदल जाती है। शो के एंकर ने कहा, आखिर जिस पिच पर बाकी टीम्स बढ़िया बॉलिंग नहीं कर पा रही हैं, उसी पिच पर भारत की टीम एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बॉलिंग कैसे कर ले रही है। हसन ने भारत की शानदार गेंदबाजी पर आश्चर्य जताते हुए आगे कहा, शमी ने जब गेंद फेंका तो मैथ्यूज देखते रह गए, ये क्या हो रहा है गेंद के साथ। आईसीसी या बीसीसीआई जो गेंद दे रहा है उसकी जांच होनी चाहिए। शो का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। दो मिनट पचपन सेकंड के इसी वायरल क्लिप में पूर्व पाकिस्तानी क्रिकेटर भारत की बॉलिंग पर संदेह जता रहे हैं। Hasan Raza के इस बयान की दुनिया भर में काफी आलोचना भी हुई। वीडियो के वायरल होने के बाद पूर्व भारतीय क्रिकेटर और कमेंटेटर आकाश चोपड़ा ने एक्स पर इसे रिपोस्ट किया और लिखा, क्या यह कोई क्रिकेट शो है? अगर नहीं है तो अंग्रेजी में सटायर या कॉमेडी लिखा होना चाहिए। हालांकि उन्होंने आगे ये भी कहा कि हो सकता है ये पहले से उर्दू में लिखा हो, अगर ऐसा है तो भी दुर्भाग्य से मैं इसे पढ़ या समझ नहीं सकता। रजा के इस बयान से दिग्गज बॉलर वसीम अकरम भी खुश नहीं दिखाई दिए थे। उन्होंने एक टीवी शो के दौरान कहा था, मैं पिछले कुछ दिनों से इसके बारे में सुन रहा हूं, मुझे उनकी बातें मजाक की तरह लग रही हैं क्योंकि इनका दिमाग ठीक जगह पर नहीं है।
आप खुद की तो बेइज्जती कराएंगे ही, अपने साथ हमारी भी पूरी दुनिया के सामने बेइज्जती कराएंगे। आपको बताते चलें कि Indian cricket team South Africa के खिलाफ जीत हासिल कर टॉप पोजीशन पर रहते हुए सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर चुकी है। सेमीफाइनल में इंडियन टीम का मुकाबला पॉइंट्स टेबल में चौथे पोजीशन पर रहने वाली टीम से होगा। आपके लिए तमाम जानकारी लेकर आए हैं हमारे साथी रविराज। मेरा नाम दिव्यांशी सुमराव है। आप देखते रहिए Lallantop Sports. शुक्रिया।
जिंदगी 365 दिन बहुत बिजी रहने वाली है, लेकिन Lallantop अड्डा सिर्फ तीन दिन रहने वाला है, 24, 25 और 26 नवंबर 2023। पहुंचिए दिल्ली के मेजर ध्यानचंद नेशनल स्टेडियम में। एंट्री फ्री है, सिर्फ आपको Lallantop की ऐप या वेबसाइट पर एक बैनर पर क्लिक करके रजिस्ट्रेशन कराना होगा।